Hello friends, welcome to my channel power tech help. आज मैं आप लोग को बताने वाला हूँ pH scale के बारे में कि pH scale क्या होता है। तो यहाँ पे आप स्क्रीन पर देख सकते हैं कि pH scale ये आपको लिखा हुआ है और इसके डेफिनेशन क्या होते हैं। तो यहाँ पे मैं बता दूँ कि the pH scale range from zero to fourteen, यानी pH scale का रेंज कितना होता है, जीरो से लेकर फोर्टीन तक होता है। The scale start with zero pH indicate that the solution is strongly acidic, यानी जो pH scale स्टार्ट होता है जीरो से लेकर जीरो से, वो क्या होता है, indicate the solution is strongly acidic, यानी क्या होता है ये एसिडिक होता है। And end with fourteen indicate that the solution is strongly strongly alkaline, यानी बेसिक होता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो मतलब जीरो से स्टार्ट होता है वो एसिडिक होता है और जो फोर्टीन तक एंड इंड फोर्टीन इंडिकेट्स क्या करता है, बेसिक वो सोल्यूशन होता है, ठीक है। इसके बाद मैं यहाँ पे बता दूँ आपको कि the central point pH in the in this scale is seven indicate that the solution is neutral, यानी कि जो सेवन होता है इसके अंदर pH scale के अंदर जो सेवन पॉइंट होता है वो क्या इंडिकेट करता है कि जो सोल्यूशन है वो क्या है हमारा न्यूट्रल है। यानी थ्री रीजन होते हैं, इसके लिए आपको रीजन में बता दूं कितने रीजन होते हैं, तो थ्री रीजन होते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं। फर्स्ट नंबर क्या है, zero to zero below seven, यानी जीरो से सेवन तक हमारा क्या होगा, एसिडिक होगा। और टू नंबर में सिर्फ सेवन, आपको तो मैं अभी बताया सेवन क्या होगा, न्यूट्रल होगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो ये सेवन है वो सिर्फ क्या होगा, न्यूट्रल होगा। यहाँ पे आपको देख सकते हैं the central point pH in this scale is seven indicate that the solution is neutral, यानी जो सेवन है वो क्या है, न्यूट्रल है। और जो थर्ड नंबर क्या है, एबव सेवन टू फोर्टीन, यानी जो सेवन से अधिक होता है वो क्या होता है, बेसिक होता है या उसे अल्कलाइन बोलते हैं, ठीक है। तो ये था इसका थ्री रीजन pH scale का। फिर नेक्स्ट उसके बाद मैं बता दूं यहाँ पे कि pH scale यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे एक मतलब diagram के द्वारा आपको समझने में आसानी होगा कि pH scale कैसे यहाँ पे आप मतलब समझ सकते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे जीरो से स्टार्ट है कहाँ तक, फोर्टीन तक। तो यहाँ पे आप देखिए जीरो से लेकर के ये सेवन तक ये क्या है, एसिडिक है। और यहाँ पे सिर्फ जो सेवन नंबर पॉइंट है ये क्या है, न्यूट्रल है। और यहाँ से एट से लेकर के फोर्टीन तक ये क्या होता है, बेस बेस होता है, जो एल्कलाइन जिसको बोलते हैं। तो ये था आपका मतलब pH scale, एक diagram के द्वारा आप आसानी से समझ गए होंगे। ये था pH scale. नेक्स्ट इसके बाद मैं बता दूं कि determination ऑफ पीएच, यानी पीएच को डिटरमाइन कैसे करते हैं, determination कैसे करते हैं। तो the pH value is determined by following methods, यानी निम्नलिखित मेथड्स के द्वारा आप मतलब determination कर सकते हैं पीएच वैल्यू को। तो यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ थ्री है डिटरमाइन करने के लिए। फर्स्ट क्या है, पेज पे पीएच पेपर, और सेकंड नंबर क्या है, इलेक्ट्रोमेट्रिक मेथड, और थर्ड नंबर क्या है, कैलोरीमेट्रिक मेथड। यानी ये जो तीन मेथड है इसके द्वारा हम पीएच को मतलब डिटरमाइन कर सकते हैं, ठीक है। थैंक यू दोस्तों। If you understand this video please like, subscribe and share my channel. Thanks for watching my video.